कुमिशन ओफ इंडिया की गाइड लेंज के अंतरगत यह जो आज की इंटर स्टेट कोडिनेशन मीटिंग है जिसमें हमारे विवानी के खाब लगते सभी जिलों की यह मीटिंग हुई जिसमें चूरू डिस्टिक्ट हैं अनुमान गड़ है और जुन जुनु है उसके लावा महेंदर गड़ भी हैं तो सभी जो DSP स्थर हैं उसके हमारे विस्तार कुर्वक डिसकेशन हुई है और जॉइंट ऑपरेशन जॉइंट नाका बंदी इत्यादी जो है उसकी एक स्ट्रेटेजी बनाई गई है जिसको आगे आने वाले समय में क्रियानवित किया जाएगा हमारा उदेश्य यह है कि जितने भी स्थाई व को मजबूत करना ताकि किसी भी तरह की आई शराब हो या कोई नगजदी हो या कोई हदियार हो या निया कोई इप इस्यृदी इत्यादी प्रति बंदित वस्तों की किसी तरह की आवाज आई उसको पूरी तरह से रोक लगाना इस संब्द में हमारी पूरी डिसकेशन तो कुल मिला कि हमारी अच्छी एक discussion के पाथ आगे की हमारी रूप रेखा बन चुकी है और उसके अंदरूप हम काम करेंगे देखिए यह हर जिले के साथ अलग-अलग numbers में हैं जो कि काफी detail लिस्ट है जिसमें अलग-अलग districts के साथ अलग-अलग numbers है उसके तो वह हमारी आपस में शेयर हो गई हैं लिस्ट हमारे वट्साइब भी बन चुके हैं और इसके ओपर जो आपस में SHO लेवल पर जो कोडिरिशन चाहिए और जो DSP इस तरफ पर जो कोडिरिशन चाहिए वह भी हमारा आज हो गया मुख्य तोर पर जो अपराधियों के जो धरपकड होती है तो जो अपराधि एलेक्शन को प्रभावित कर सकते हैं तो वो उसको रोकना हो है उसके लावा जैसा कि मैंने बताया तो arms की तसकरी है या या फिर ndps की है या फिर cash की movement है जो huge amount of cash उसकी movement को रोकना है वो हमारा हम हम मान रहें मान के चल रहे हैं कि इस प्रकार की हमारे और एक लिकर के movement को इसको रोकने के लिए मुख्यत है हमारे फोकस रहेगा इसके लावा कुछ कच्चर रास्ते हैं वो भी हमारे दोनों टीमों के द्वार आइडेंटिफाई किये गए हैं और जिस प्रकार से आप राध्यों की धरपकड़ करने के लिए एक सर्प्राइस element रखते हुए हम स्थाई नाकों पे और हम आज स्थाई कच्चर रस्तों पर अगर प्रतिबंदित व्रस्तों में से कोई भी उसके पास नहीं है तो किसी प्रकार की चिंता की बात नहीं है अपने डॉकुमेंट्स काड़ी के प्रॉपर रखे और नाके पर जब आपको रोका जाए तो आप रुकें और अपनी प्रॉपर चेकिंग करवाने उपरांत आप जा सकते हैं यह सभी डिश्टीमों को दिशांदेश दिये गए हैं किसी की भी harassment ना हो आम जंद से सुहार आप लेके चलते हैं तो इसमें उसको cash season में रखा जाता है फिर आपको explain करना होगा उसको to the team at the district level कि उसको आप किस purpose के लिए और कहां से लेके आये थे अगर वो सही पाय जाता है तो रिलीज भी हो जाती है पचास अजार की अगर वहाई पर कोई कारण स्पश्ट कर देता है तो उसको वहाँ भी छोड़ा जा सकता है अगर हमारे जो team checking officer है उसको इसको संदे होता है कि वह सही नहीं है या verify नहीं कर पाता है उसकारण को तो उसको सीज किया जाएगा next team जो district level की team है वो उसको चेक कर जाएगी यह ensure किया जाएगा किसी प्रकार की harassment किसी के जाएगा